नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे यहाँ पर Geography का ये हो जाता है question number second. Question number one जो था हमने, ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन हमने देख लिया था, जो कौन सा था भाई, लॉन्ग था, तो ये भी हमारा लॉन्ग क्वेश्चन है सेकंड वाला। तो इसको देखते हैं ये क्या कह रहा है, ठीक है। हर क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे प्रकार से पढ़ेंगे जो कि आपके दिमाग में बिल्कुल फिक्स हो जाए देखते ही देखते, ठीक है। देखते हुए और सुनते हुए आपका माइंड बिल्कुल आ, सही हो जाएगा कि भी हाँ ये क्वेश्चन इस प्रकार से लिखा जाएगा, ठीक है। बस समझना है आपको और देखना है, देखना है और समझना है, और आराम से आपको एग्जाम में आ, ये बहुत ही हेल्प करेगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की ओर। कह रहा है तुम्हारा ब्रह्मांड या फिर सौर मंडल की उत्पत्ति संबंधी परिकल्पनाओं तथा सिद्धांतों का संक्षिप्त विवरण प्रस्तुत करना है, अथवा कह सकते हैं इसके लिए पृथ्वी की उत्पत्ति संबंधी प्रमुख परिकल्पनाएं जो थीं दी गई थी उनके सिद्धांत अथवा सिद्धांत पर प्रकाश डालना है कि कौन कौन सी परिकल्पनाएं थीं, किस किसने दी थी, ठीक है। उसके बाद डिटेल में पढ़ना है। फिर दे रखा है तुम्हारा, देखो ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण जाता है कि जो जेम्सी जैम, जेम्स जीन्स जो थे उनकी ज्वारीय परिकल्पना, एक जेम्स जीन्स थे और एक और थे इनके साथ, इन्होंने एक ज्वारीय परिकल्पना दी थी, इसके बारे में बताना है। और दे रखा है तुम्हारा लॉप्लास की निहारिका परिकल्पना के बारे में वर्णन करना है। ये क्वेश्चन जो है लॉप्लास की निहारिका और जेम्स जीन्स की, ये बहुत एग्जाम में पूछी जाती हैं। इनमें से हर साल क्वेश्चन बनता है कि भाई इसकी परिकल्पना दीजिएगा या फिर इसकी परिकल्पना दीजिएगा। तो आज हम इन परिकल्पनाओं को बिल्कुल क्लोज कर देंगे, बहुत अच्छे प्रकार से पढ़ेंगे और एग्जाम में हंड्रेड परसेंट यहाँ पर स्कोर करेंगे, ठीक है। तो बात करते हैं, बढ़ते हैं इसके आंसर की ओर, ठीक है, उत्तर की ओर बढ़ते हैं। तो उत्तर क्या होगा, यहाँ पर पढ़ेंगे पहले सौर मंडल के बारे में। सौर मंडल है क्या, उसको थोड़ा सा डिटेल में लिखना तो पड़ेगा भाई, ठीक है। फर्स्ट पेज जो होता है वो हमें क्या है, थ्योरी से भरना पड़ता है, उसकी परिभाषा लिखनी पड़ती है, ठीक है, उसका अर्थ लिखना पड़ता है। बस पहले उसको समझते हैं। यहाँ देखा है पृथ्वी सौर मंडल के एक ग्रह। पृथ्वी क्या है, एक सौर मंडल का ग्रह है जिसकी उत्पत्ति सौर परिवार के अन्य ग्रहों एवं उपग्रहों के साथ ही हुई है। मतलब कह रहा है उपग्रह और ग्रहों की उत्पत्ति क्या हुई है, साथ साथ हुई है। फिर कह रहा है पृथ्वी की उत्पत्ति किस प्रकार और कब हुई, इसके संबंध में पौराणिक ग्रंथों में, किसमें, पौराणिक, थोड़ा सा करते हैं, ठीक है, यहाँ पर दिक्कत हो रही है, पौराणिक ग्रंथों में अनेक बार उल्लेख हुआ है, परंतु आधुनिक समय के में वैज्ञानिक आधार पर पृथ्वी और सौर, पृथ्वी या सौर परिवार की उत्पत्ति संबंधी परिकल्पना या दे रखा है सिद्धांत अठारहवीं सदी में आने प्रारंभ हुए हैं। फिर देखा है विद्वानों तथा विद्वानों में अंतरिक्ष विषय विशेषज्ञों में पृथ्वी की उत्पत्ति को लेकर पर्याप्त वैचारिक मतभेद रहे हैं। इसका मतलब वो कह रहा है कि जो वैज्ञानिक हैं, जो अपने विद्वान हैं, वो अब भी नहीं कर पाए हैं कि भी पृथ्वी की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई है, अब भी उनमें मतभेद है, बना बना कर लिख सकते हैं, ठीक है। बात करते हैं आगे। सामान्यतः सौरमंडल या पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित विचारधाराओं, परिकल्पनाओं एवं सिद्धांतों को मुख्यतः दो वर्गों में परिवर्तित किया गया है। तो देख सकते हैं जो परिकल्पनाएं दी गई हैं वो दो प्रकार से दी गई हैं, दो वर्गों में डिवाइड किया गया है। पहला दे रखा है तुम्हारा एक तारक परिकल्पना।
मतलब जो हमारी पृथ्वी है उसका उत्पन्न किससे हुआ भाई? एक तारे से उत्पन्न, एक तारे से पृथ्वी की उत्पत्ति हुई है, ये एक तारक परिकल्पना में बताया गया। और नेक्स्ट बात रखी है अपनी कि दो द्वितारक परिकल्पना, मतलब जो पृथ्वी की उत्पत्ति हुई है वो दो तारों से, दो तारे या फिर दो से अधिक तारों की एक प्रकार से कह सकते हैं, ठीक है, इनमें परिवर्तन हुआ या फिर मिक्सिंग हुए, उससे हमारी क्या बनी, पृथ्वी की उत्पत्ति हुई, ठीक है। तो बढ़ते हैं यहाँ पर, एक तारक परिकल्पनाएं कौन कौन सी हैं, ठीक है, और ये है क्या। तो एक तारक परिकल्पना, इस वर्ग में, इस वर्ग में बेसमस्त परिकल्पना या सिद्धांत आते हैं जिनमें पृथ्वी की उत्पत्ति एक तारे से मानी जाती है। अभी हमने बताया था कि एक तारे परिकल्पना में क्या होती है, पृथ्वी की उत्पत्ति एक तारे से मानी गई है, जिसमें कुछ निम्न नाम निम्न प्रकार दे रखे हैं। तो पहला दे रखा है तुम्हारा बफन की परिकल्पना। क्या बफन की परिकल्पना कैसी है भाई? एक तारक परिकल्पना है। ये आपके एमसीक्यू में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। किसमें? एमसीक्यू में देखने को मिलते हैं। तो आपको याद होना चाहिए कि एक तारक परिकल्पनाएं कौन कौन सी हैं और द्वितारक परिकल्पनाएं कौन कौन सी हैं। तो एक तारक परिकल्पना कौन सी हो जाएगी? फर्स्ट बफन की परिकल्पना, सेकंड हो जाएगी आपकी कांड की कांड की वायव्य राशि परिकल्पना हो जाएगी, और थर्ड हो जाएगी लॉप्लास की निहारिका परिकल्पना, इसके बारे में तो डिटेल में पढ़ेंगे। और दे रखी आपकी कौन सी, रेसो की परिकल्पना हो जाती है और लॉकियर की परिकल्पना हो जाती है। तो ये कितनी परिकल्पनाएं, पांच हो जाती हैं आपकी एक तारक परिकल्पनाएं। तो ये एमसीक्यू में क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो ये सभी की सभी परिकल्पना आपको याद होना चाहिए कि कौन सी एक तारक परिकल्पनाएं हो जाती हैं। अब देखते हैं द्वितारक परिकल्पना क्या होती है। यहाँ देखा है इस वर्ग में उन परिकल्पनाओं या सिद्धांतों को शामिल किया जाता है जिनमें सौर परिवार या पृथ्वी की उत्पत्ति दो या दो से अधिक तारों के आधार पर मानी जाती है, ठीक है। तो पृथ्वी की उत्पत्ति दो या दो से अधिक तारों से उत्पन्न हुई है तो कहेंगे भाई क्या हो जाएगी, द्वितारक परिकल्पना हो जाएगी। अब द्वितारक परिकल्पनाएं हैं कौन कौन सी, इनके बारे में भाई एमसीक्यू क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चन बनते हैं। तो बात करते हैं, पहली हो जाती है चैम्बरलिन और मोल्टन की ग्रहाणु परिकल्पना, ठीक है। फिर हो जाती है सेकंड वाली जेम्स जीन्स। देखो जेम्स जीन्स एवं जेम्फ्रे, मैंने बताया था जेम्स जीन्स और जेफरे की ज्वारीय परिकल्पना हो जाती है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। बात करते हैं रसेल और लिटिलटन, रसेल और लिटिलटन की द्वितारक परिकल्पना हो जाती है, नाम में छुपा हुआ है तो द्वितारक परिकल्पना हो जाएगी। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या रहता है, होयल और लिटी लिटिलटन की नवतारक परिकल्पना हो जाती है। और बात करते हैं यहाँ पर फोर जो फाइव दे रखा है तुम्हारा ऑटो सिडम ऑटो स्मिड की ग्रहाणु परिकल्पना हो जाती है, हो जाती है आधुनिक सिद्धांत, ठीक है। तो इस प्रकार से ये छह परिकल्पनाएं हो जाती हैं द्वितारक परिकल्पनाएं की, ठीक है, बिल्कुल। तो ये परिकल्पनाएं आपको एमसीक्यू में भाई देखने को मिलेंगी, एमसीक्यू में देखने को मिलती हैं। तो एमसीक्यू यहाँ से एक क्वेश्चन बन जाता है बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है, एक क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है बहुत ही इंपॉर्टेंट। तो वही परिकल्पना आपको याद करना पड़ेगी, कौन कौन सी परिकल्पनाएं किसने दी थी। क्वेश्चन कैसे बनेगा देखो, यहाँ होगा कि ग्रहाणु परिकल्पना जो है वो किसकी होगी, ग्रहाणु परिकल्पना है वो किसकी होगी, तो आपको याद होना चाहिए किसकी है, चैम्बरलिन और बोल्टन की हो जाएगी ग्रहाणु परिकल्पना। इस प्रकार से आपसे पूछ लेगा, ठीक है। और आपको ये दे रखा होगा या तो ये दे रखा होगा, ठीक है। तो अब इस, इस प्रकार से पूछ सकता है कि द्वितारक परिकल्पना जो है वो किसकी है, तो ये हो जाती है तुम्हारी किसकी, रसेल और लिटिलटन की हो जाती है। तो इस प्रकार से एमसीक्यू क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। तो जब आपको नोट्स जाएंगे तो ये सारे के सारे क्वेश्चन वहां पे आपको देखने को मिलेंगे, एक भी क्वेश्चन एग्जाम में बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। बात करते हैं लाप्लास की निहारिका परिकल्पना, परिकल्पना के बारे में हम पहले देखेंगे, ठीक है। लाप्लास की निहारिका परिकल्पना, तो इसे थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना है, बस पढ़ना नहीं है आपको, सिर्फ सुनना है, ठीक है। सुनना है और क्या करना है भाई, देखना है। तो बात करते हैं फ्रांसीसी गणितज्ञ लाप्लास ने सत्रह सौ छियानवे में अपनी पुस्तक कौन सी थी, explosion of the world system. क्या, एक्सप्लो explosion of the world system इनकी बुक थी। बुक का नाम याद कर लीजिएगा। ये आपको किसमें देखने को मिलती है, एमसीक्यू में देखने को मिलती है। किसमें देखने को मिलेगी भाई, एमसीक्यू में देखने को मिलेगी कि एक्सप्लोशन जो है ऑफ the world system किसकी बुक है, तो आपको याद होना चाहिए लाप्लास की बुक है, ठीक है। किसकी है, लाप्लास की बुक हो जाती है। मैं निहारिका सिद्धांत के माध्यम से पृथ्वी की उत्पत्ति पर प्रकाश डाला है। देखा है इन्होंने कास्ट इन्होंने काष्ठ की परिकल्पना के मुख्य दोषों को संशोधन करते हुए सौर परिवार की उत्पत्ति एक विशाल, किससे, देखो यहाँ पर किससे मानी गई उत्पत्ति, इन्होंने मानी है एक विशाल उष्ण तथा गैसीय निहारिका से मानी है। किससे, वो एक है विशाल और उष्ण है, कैसा है, उष्ण है तथा गैसीय निहारिका पर निहारिका से मानी है। तो निहारिका वैसे ही छुपा हुआ है, तो बस किसके मानी है भाई, गैसीय निहारिका से मानी है, ठीक है। इस प्रकार से याद रहेगा। फिर कह रहा है इस निहारिका का व्यास सौर परिवार के कुल विस्तार जितना था, जितना सौर परिवार का विस्तार था, जितना सौर परिवार का विस्तार था, ब्रह्मांड का विस्तार था, उसमें क्या है, उतना ही बड़ा इस निहारिका का विस्तार था। कैसे था, उतना ही बड़ा इस निहारिका का विस्तार था। ये परिवर्तित होते रहे, आगे हम देखेंगे इसमें क्या हुआ और किस प्रकार से ग्रहों, उपग्रहों, तारे, पुच्छल तारे, है ना, इन सब के क्या हुआ, निर्माण हुआ, ठीक है। तो पहली बात यहाँ पर ये जो लाइन है, ये जो लाइन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है अभी। कह रहा है इस निहारिका का व्यास कितना था, सौर परिवार के कुल विस्तार के जितना था, जितना कि ब्रह्मांड है हमारा उतना उस निहारिका का विस्तार था। आगे देखते हैं, देखा इस निहारिका, यह निहारिका तेजी से धुरी पर घूम रही थी, मतलब जो निहारिका थी, ठीक है, वह क्या हो रही थी, तेजी से घूम रही थी। तीव्र गति से घूर्णन के कारण विक जो हो जाता है विकिरण द्वारा, तीव्र गति से घूमेगी तो विकिरण द्वारा उस पर ताप में ह्रास होने लगा, ताप में कमी आने लगी, जिससे निहारिका की बाहरी भाग शीतल होने लगे। जो बाहरी भाग थे वो शीतल होने लगे। शीतल होने के साथ ही उनमें संकुचन भी होने लगा। संकुचन के कारण निहारिका के आयतन व आकार में कमी आने लगी। एक बात बताएगा, जब कोई बड़ी चीज है और ठंडी होगी तो वो क्या होगी, आकार में सुकड़ेगी, है ना, आकार में सुकड़ेगी। तो वही बात यहाँ पर कहा गया कि उसमें भाई संकुचन भी होने लगा। संकुचन के कारण निहारिका के आयतन व आकार में कमी आने लगी। आकार घटने से गति में निरंतर वृद्धि होने लगी। अब भाई आकार में क्या होगी, भाई छोटा होगा और भारी होगा तो क्या होगा, राउंड और ज़्यादा हो जाएंगे। तो वही बात यहाँ पर कही है, आकार घटने से गति निरंतर वृद्धि होने लगी। फिर कह रहा है गति तीव्र गति के कारण अपकेंद्र बल में भी वृद्धि होने लगी। अब तीव्र गति होगी तो बाहर की ओर क्या लगेगा, एक अपकेंद्र बल लगेगा, ठीक है, जिससे क्या होगा आगे देखते हैं, गुरुत्वाकर्षण और अपकेंद्र बल के तुल्य, गुरुत्वाकर्षण और अपकेंद्र बल के तुल्य जाने के कारण निहारिका के मध्य भाग में पदार्थ भारहीन हो गया। जो मध्य भाग था उसमें भारहीन पदार्थ पहुंच गए और वलय के रूप में यह भारहीन पदार्थ निहारिका से पृथक होकर, निहारिका से पृथक होकर एक परिक्रमा करने लगे, एक परिक्रमा करने लगे। यह है देखो निहारिका बहुत तगड़ी, ठीक है, इस प्रकार से राउंड होने लगे, है ना, ऊपरी परत घूमने लगी, वो कह रहा है। आगे हमने कहाँ देखा था, आ, परिक्रमा करने लगे, ठीक है, यहाँ तक पहुंच गए थे। शेष निहारिका परिक्रमा क्रमशः दे रखा है सिकुड़ती गई, क्या हो गई, जो शेष निहारिका थी वो क्या करती है, सुकुड़ती गई तथा चट्टाने बिलियों का निरापण होता गया। जो चट्टाने हैं और बिलिये हैं उनका क्या हुआ, निरापण निर्माण होता गया, सॉरी निर्माण होता गया। विभिन्न वलय कालांतर से घनीभूत होकर ग्रह बने। जो वलय थे, जो वलय हो जाते हैं, ये वाले जो वलय हैं, ठीक है, ये क्या हुए, बहुत तेजी से घूम रही थी, अपकेंद्र बल लग रहा था, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हुए, यहाँ पर ये ग्रहों उपग्रहों का निर्माण होने लगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे घनीभूत होकर ग्रह बने। निहारिका का शेष भाग सूर्य है, निहारिका का जो शेष भाग है वह सूर्य है। इसी प्रकार ग्रहों से उपग्रहों की उत्पत्ति होती रही, ये कह रहा है, ठीक है। देखो यहाँ पर देखिएगा, ये घूमता, ये घूम रहा है इस प्रकार से घूम रहा है ना, और यहाँ पर देखो ये कह रहा है परत का निहारिका से अलग होना। ये देखो परत बिल्कुल क्या हो गई है, अलग हो गई है निहारिका। निहारिका क्या है, अपने आप में एक सूर्य बन गया। फिर कह रहा है परत का ग्रह में परिवर्तन होना। अब ये परत हैं, ये ग्रह में परिवर्तित होते गए, छोटे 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 बड़े छोटे बड़े छोटे बड़े बनते गए, ये बात कर रहा है, ठीक है। तो बात करते हैं अब यहाँ पर कुछ आलोचनाएं दी गई, इसकी आलोचनाएं भी करेंगे। अब ये परिकल्पना गलत है, इसको कुछ सिद्ध करने के लिए कोई ना कोई तो आएगा ही ना। कुछ आलोचनाएं दी गई कि ये क्या है और क्या नहीं है, ठीक है, इसमें क्या कमी देखी गई आलोचनाएं में देखेंगे। कह रहा चूंकि लाप्लास का गणितज्ञ थे, लाप्लास एक कौन से थे, गणितज्ञ थे, अतः उन्होंने ग्रहों की रचना तथा गति संबंधी तथ्यों तथा ग्रंथों के वृत्ताकार कक्षा और सूर्य व ग्रहों का एक ही दिशा में घूर्णन उष्ण तथा गैसीय निहारिका के माध्यम से पृथ्वी का भी उष्ण तथा गैसीय होकर उसके तरल तथा फिर ठोस होने आदि का विशेष ध्यान दिया है। बिल्कुल सभी बात है कि पृथ्वी के ठोस आने का भी विशाल ध्यान दिया, ये हुआ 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 आगे हमने देख ही दिया था, ठीक है। बात करते हैं, परंतु लाप्लास की परिकल्पना की भी पर्याप्त आलोचना हुई है। अब इसमें क्या क्या कमियां देखी गई हैं ये देखते हैं। यहाँ पर क्या गया, यहाँ से यहाँ तक क्या कहा गया, जो हमने ऊपर पढ़ा था वही रिपीट कर दिया है जल्दी जल्दी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं फर्स्ट जो इनकी हो जाती है आलोचना, वो क्या कहेगा, कहा गया, कह रहा इस परिकल्पना में ग्रहों तथा सूर्य के कक्षों का जो मध्य जो दे रखा है छः डिग्री कोण जो होता है उसकी व्याख्या नहीं की गई है कि छः डिग्री कोण बनेगा ग्रहों एवं सूर्यों के अक्षों के मध्य। तो ये बात यहाँ पर कमी देखी गई तो इसकी आलोचना कर दी। नेक्स्ट कह रहा है अरुण जो यूरेनस है ग्रह तथा बृहस्पति व शनि के कुछ उपग्रह विपरीत दिशा में घूमते हैं, इसका भी वर्णन नहीं किया गया कि भाई जो अपने हो जाते हैं यूरेनस है, बृहस्पति है, शनि है, इसके ग्रह तो विपरीत दिशा में भी घूमते हैं, मगर उन्होंने क्या कहा भाई एक ही दिशा में घूमते हैं, ठीक है, ये इसकी आलोचना की गई। थर्ड वाले की बात करते हैं, गैसीय विलयों का घनीभूत होकर ग्रह बनना संभव नहीं था। अगर मानते हैं ये अब भी अब भी घूम रही है तो और भी ग्रहों का निर्माण, उपग्रहों का निर्माण होना चाहिए था। तो कह रहा है गैसीय विलयों का घनीभूत होकर ग्रह बनना संभव नहीं था, ये बात कहा गया। बात करते हैं फोर वाले निहारिका के शेष भाग, सूर्य की गति अब बहुत अधिक हो जानी चाहिए थी। अगर वह घूम रहा है और भाई उसकी जो कह सकते हैं वो घूम रहा है अपनी जगह पर और लाइट अब भी उतनी ही है, तो अब अब तक बहुत कम हो जानी चाहिए थी और बहुत सारे ग्रहों का निर्माण हो जाना चाहिए था। आगे देखते हैं, यह निहारिका का व्यास सौर परिवार के फैलाव के समान मान लिया जाए तो घूर्णन गति कम होने के कारण गति कम होने पर बलियों का अलग होना संभव नहीं था। अगर गति कम हो रही है तो बलय संभव नहीं होंगे, अलग होकर बन जाएं। तो ये यहाँ पर बताए गए। और देखा तो नौ ग्रहों के निर्माण के पश्चात सूर्य से ग्रहों का निर्माण क्यों बंद हो गया, पहली बात ये बताइएगा। अगर अब भी इस प्रकार से निर्माण होता कि निहारिका घूमती रहती तो सूर्य अब भी घूमता रहता और ग्रहों का निर्माण करता रहता, ये क्यों बंद हो गया, ये भी यहाँ पर आलोचना की गई। तो इस प्रकार से हमारी हो जाती है लाप्लास की निहारिका पर निहारिका पर सिद्धांत मतलब परियोजना परिकल्पना, सॉरी निहारिका परिकल्पना को बहुत ही अच्छे प्रकार से हमने देखा, ठीक है। उष्ण तथा गैसीय परिकल्पना के बारे में अच्छे प्रकार से समझा। अगर आएगा एग्जाम में तो बिल्कुल आप कर जाओगे, अगर आपको समझ में नहीं आया है तो एक बार वीडियो को अच्छे प्रकार से और देख लीजिएगा, आप बिल्कुल इसे समझ जाओगे, ठीक है। तो बात करते हैं हम सेकंड वाले को, चैम्बरलिन और मोल्टन का ग्रहाणु परिकल्पना, जो चैम्बरलिन है और जो मोल्टन है उनकी ग्रहाणु परिकल्पना के बारे में यहाँ पर देखेंगे कि यह परिकल्पना क्या कहती है। हमने निहारिका परिकल्पना में क्या देखा, एक निहारिका थी, ब्रह्मांड के बराबर थी, बहुत बड़ी थी, ठीक है, वो घूमती रही। निहारिका उष्ण है, उष्ण मतलब कैसी है, गर्म है, वह घूमती रही, ठंडी होती रही, ठीक है, उसमें निहारिका के जो भारी भारी कण थे वो केंद्र की ओर इकट्ठे होते रहे और जो परत थी, जो वलय थे वो कहाँ हो गए, बाहर की ओर होते रहे और घनीभूत होकर क्या बने भाई, ग्रह बने, उपग्रह बने, तारा बने, उच्छल तारा बने। किसका निर्माण हुआ, ब्रह्मांड का निर्माण हुआ। बस इतनी बात कही गई और एक एक ही दिशा में सारे के सारे घूम रहे थे और बहुत सारी आलोचनाएं कर दी, वो भी हमने पढ़ ली। ये हमारा शॉर्ट हो जाता है इसका, ठीक है, समझ में आपके आ गया होगा। आप बात करते हैं यहाँ पर, अब यहाँ पर देखते हैं चैम्बरलिन और मोल्टन की ग्रहाणु परिकल्पना क्या कहती है, ठीक है। तो यहाँ देखा है अमेरिकी वैज्ञानिक टीसी चैम्बरलिन और मोल्टन ने 1904 में अपनी ग्रहाणु परिकल्पना प्रस्तुत की थी। कब की थी? 1904 में की थी। इन्होंने निहारिका परिकल्पना संबंधी दोष को दूर किया और पृथ्वी की उत्पत्ति के विषय में एक नई परिकल्पना प्रस्तुत की। इसके अनुसार ब्रह्मांड में घूमता हुआ एक विशालकाय तारा। अब ब्रह्मांड में कौन घूम रहा है भाई? ब्रह्मांड में घूम रहा है एक बहुत विशालकाय तारा जो सूर्य के काफी निकट से गुजरा। कहाँ से? जो एक सूर्य था हमारा, उसके कहाँ से गुजरा? बहुत ही निकट से गुजर रहा है, ये बात यहाँ पर बताई जा रही है, ठीक है। इसके आकर्षण शक्ति से सूर्य से असंख्य छोटे छोटे कण तथा एक ज्वाला के रूप में अलग हो गया। यहाँ पर क्या हुआ कि इसके घर्षण हुआ, आकर्षण हुआ, पास में आए तो इसमें क्या हुआ, असंख्य क्या हुए, असंख्य छोटे छोटे कण एवं एक ज्वाला के रूप में अलग हो गए, ठीक है। फिर कह रहा है इन कणों को चैम्बरलिन के ग्रहाणु कहा गया। इन कणों को चैम्बरलिन ने क्या कह दिया भाई, ये ग्रहाणु हैं, ठीक है, इनको ग्रहाणु कहा गया चैम्बरलिन के अनुसार। अब बढ़ते हैं, अब बढ़ते हैं आगे। फिर कह रहा है इन ग्रहाणुओं में छोटे बड़े कण भी थे जो भावी ग्रह, छोटे बड़े जो कहते हैं वो भावी ग्रह के नाभिक बने। बड़े ग्रहाणुओं के चारों ओर छोटे ग्रहाणु एकत्रित होने से पिंड तथा वह क्या बने भाई, उपग्रह बने, वह उपग्रह कहलाए। फिर कह रहा है इस परिकल्पना में ग्रहों की उत्पत्ति सूर्य एवं अलग सूर्य द्वारा अलग हुए पदार्थ से हुई है। जो यहाँ पर बहुत बड़ा विशालकाय तारा आ रहा था और सूर्य था, उसका घर्षण हुआ। क्या हुआ यहाँ पर? घर्षण हुआ और बहुत सारे असंख्य टुकड़े बने छोटे छोटे, ठीक है, जो कैसे थे, एक ज्वाला के रूप में थे। कैसे थे? एक ज्वाला के रूप में थे और वह घनीभूत होकर कह सकते हैं संघनन होकर, ठीक है, क्या बने, कुछ जो बड़े थे वो नाभिक कहलाए, ग्रह कहलाए, और जो उनसे छोटे थे वो ग्रह मतलब पिंड कहलाए, उपग्रह कहलाए, इनमें डिवाइड हो गए, ठीक है। अब यहाँ पर कह रहा है इस परिकल्पना में ग्रह की उत्पत्ति सूर्य द्वारा अलग हुए पदार्थ से हुई है। संपूर्ण ग्रहों का कुल भार सौर मंडल के भार का एक बटा सात सौ भाग है।
फिर कह रहा है यह तथ्य इस सिद्धांत के अनुकूल है कि तथा पुष्ट तथा पुष्टि भी करता है कि शीतल व ठोस ग्रहाणुओं के टकराने से एकत्रित होने से ग्रह व पृथ्वी की उत्पत्ति मान मानकर इन्हें प्रारंभिक अवस्था में ठंडा व ठोस माना गया, जो कि पृथ्वी की रचना के अनुकूल है। तो इस प्रकार से ये बताया गया यहाँ पर, ठीक है। इस परिकल्पना में कुछ नहीं था, ये परिकल्पना बता रही थी चैम्बरलेन तथा मोल्टन की परिकल्पना कि एक बहुत बड़ा तारा था, इसके समीप से गुजरा, सूर्य में क्या हुआ, घर्षण हुआ, घर्षण से बहुत सारे छोटे छोटे कण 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 यहाँ से अलग हुए घर्षण से, वह कण क्या बने, ग्रह बने, उपग्रह बने, ठीक है, पिंड बने, इनका इससे निर्माण हो गया। बस इतनी बात यहाँ पर बताई गई है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुई, कुछ आलोचनाएं। अब भाई जब यहाँ पर ऐसा हुआ है तो कुछ आलोचनाएं भी होंगी, तो आलोचनाएं देख लेते हैं कौन कौन सी हो जाती हैं, इनमें कमी कौन कौन सी देखी गई। कमी देखी गई ग्रहाणुओं के आपसी टकराव से वृद्धि नहीं होनी चाहिए। कह रहा है ग्रहाणुओं के अगर आपसी टकराव से वृद्धि नहीं होनी चाहिए थी, बल्कि थोड़ा सा रुकिएगा, रहने दो, ठीक है ना। तो देखते हैं यहाँ पर परिकल्पना के बारे में। यहाँ रखा है ग्रहाणुओं के आपसी टकराव से वृद्धि नहीं होनी चाहिए थी, बल्कि या तो तारा, या तो देखा है सॉरी, या तो ताप वृद्धि के साथ गैस बन जानी चाहिए थी या खंडित होकर धूल के रूप में बिखर जानी चाहिए थी। ये बात सही है, ये बात सही है जो कह रहा है कि बहुत बड़ा तारा सूर्य से आकर घर्षण कर रहा है तो भाई पिंड छोटे छोटे कैसे बनेंगे, पिंड नहीं बनने चाहिए थे, या तो ताप में वृद्धि होनी चाहिए थी, सूर्य के ताप में बहुत ज़्यादा वृद्धि हो जाती, या फिर क्या होता गैस के रूप में, यहाँ पर क्या होती जब घर्षण होता तो गैसों का निर्माण होता, ठीक है। फिर कह रहा है यहाँ पर खंडित होकर धूल के रूप में बन जाता, क्या होता, खंडित होता और धूल के रूप में यहाँ पर बनना था घर्षण होने पर, मगर यहाँ पर कह रहा है ग्रहों का निर्माण हुआ, तो ये एक कमी यहाँ पर देखी गई। सेकंड की बात करता है, याद रखा है जैम्फे ने इस परिकल्पना को नितांत त्रुटिपूर्ण बताते हुए कहा कि थोड़ी मात्रा में सूर्य के सूर्य से निकला हुआ ज्वारीय पदार्थ गैस तथा बाष्प में संघनित होकर ग्रहाणु तथा अंत में जाकर इनमें बड़े ग्रह कैसे बन सकते हैं, ये भी आपको बताना था, ठीक है। इसमें भी ये कमी देखी गई कि भाई ज्वारीय हुआ, क्या हुआ, ज्वारीय हुआ, घर्षण हुआ, छोटे बड़े कण कैसे बने, ठीक है, गैस बनना चाहिए थी। आगे देखते हैं, यहाँ रखा है सूर्य के सूर्य में अधिक द्रव्यमान होते हुए भी कोणीय संवेग बहुत कम है तथा तब ग्रहों में इनका कोणीय संवेग कहाँ से आया? अब कह रहा है जो सूर्य में अधिक द्रव्यमान होते हुए भी कोणीय संवेग जो है वो कैसा है, बहुत कम है, परंतु जो ग्रह हैं उनमें कोणीय संवेग ज़्यादा है। ये बताइएगा ये कोणीय संवेग कहाँ से आया, जबकि सूर्य के द्वारा निकला पदार्थ ही ग्रहों का निर्माण कर रहा है। तो बताइएगा भाई सूर्य का जो है अपना कोणीय संवेग वो कम है, मगर ग्रहों का कैसा है, ज़्यादा है, और निर्माण एक से ही हुआ है, तो ये कैसे हुआ, ये एक यहाँ पर आलोचना की गई। बात करते हैं यहाँ पर परस्पर टक, परस्पर टकराहट द्वारा उत्पन्न ग्रहों की परिक्रमा पथ वृत्ताकार ना होकर लंबा था अंडाकार होना चाहिए था। अब ये ये थोड़ी है कि यहाँ पर टकराव हुए, छोटे छोटे कण बने। तो एक बात बताइएगा, प्रत्येक ग्रह फिर गोल क्यों है? प्रत्येक ग्रह जो है, उपग्रह है, तारे हैं, वो गोल क्यों हैं? अगर घर्षण के द्वारा छोटे छोटे टुकड़े बने थे तो इन्हें बेलनाकार भी होना चाहिए था, गोल भी होना चाहिए था, त्रिभुजाकार भी होना चाहिए था, सब प्रकार से होना चाहिए था, मगर ग्रह उपग्रह कैसे हैं, गोल हैं। एक ये त्रुटि यहाँ पर पाई गई। बात करते हैं यदि पृथ्वी पहले से ही ठोस अवस्था में थी तो अपरदन की क्रिया अवश्य जारी रहनी और तथा महासागरों का जल अधिक मात्रा में खारा होना चाहिए था। कह रहा है यदि पृथ्वी पहले से ही ठोस अवस्था में थी, पहले ही ठोस थी, तो अपरदन की क्रिया जारी रहती तथा जो समुद्र का जल था वो अधिक खारा होना चाहिए था। ये यहाँ पर एक त्रुटि देखी गई। बात करते हैं सेवन हो जाती है लास्ट वाली। ये कह रहा है फ्रेंजे के मत अनुसार ग्रहों के नाभिकीय बहुत भीतर तक दबे हुए थे तथा उनके वायुमंडलीय की उत्पत्ति भी भ्रामक लगती है। जो हमारे हो जाते हैं नाभिक हैं, ग्रह हैं, उपग्रह हैं, उनको आप देखोगे तो क्या है, भीतर तक दबे हुए हैं उनके नाभिक, ठीक है। तो कह रहा है इसके जो हो जाते हैं वायुमंडल की उत्पत्ति बहुत ही भ्रामक हुई है, ये यहाँ पर उन्हें बताया गया, ठीक है। ये भी यहाँ पर एक आलोचना उनकी की गई। तो इस प्रकार से हमारी हो जाती है क्या, ये हो जाती है चैम्बरलेन और मोल्टन की परिकल्पना। तो इसमें कुछ नहीं है, एक बड़ा सा तारा आया, सूर्य के समीप आया, घर्षण पैदा हुआ, ग्रहों की उत्पत्ति हो गई, कण में बिखर गए, ठीक है, वही ग्रह कहलाए और उपग्रह कहलाए, उच्छल उच्छल तारा उच्छल तारा, हमारे ब्रह्मांड का विकास हुआ। इन्होंने चैम्बरलेन और मोल्टन ने ये बताया, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ नहीं, आराम से बना बना कर लिख सकते हो, बस आपको पता होना चाहिए थी हाँ एक बड़ा बहुत सा बड़ा तारा आया था, सूर्य से घर्षण किया, ये यहाँ पर दे रखा है, ठीक है। अब बाकी आप आलोचनाएं कर सकते हैं बहुत ही अच्छे। अगर आपने एक बार समझा होगा इसे, ठीक है, ध्यान से देखा होगा और आपने समझा होगा जो मैंने कहा, तो बिल्कुल आप इसे आराम से कर जाओगे एग्जाम में, ठीक है, और आलोचना भी अच्छे प्रकार से लिखोगे। अब देखते हैं यहाँ पर जिन्स और जैम्फ्रे, जिन्स और जैम्फ्रे की ज्वारीय परिकल्पना। ये क्या है, ब्रिटिश विद्वान जिन्स जेम्स जींस जो थे ने 1919 में पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में ज्वारीय परिकल्पना प्रस्तुत की। आगे चलकर 1928 में जम्फे नामक विद्वान ने इनसे कुछ संशोधन किए। इस सिद्धांत के अनुसार एक बहुत बड़ा तारा सूर्य के समीप होकर गुजरा था। अब यहाँ पर भी ये भी कह रहे हैं भी बहुत बड़ा तारा था और सूर्य के समीप होकर गुजरा था। कह रहा है सूर्य उस समय गैस का एक विशालतम पिंड था। मगर इन्होंने ये कहा, उन्होंने कहा कि भाई सूर्य कैसा था, ठोस था। सूर्य कैसा था, ठोस था, और एक बहुत बड़ा तारा आया, उन दोनों में घर्षण हुआ, बहुत सारे खंड बने और ग्रह उपग्रहों का निर्माण हो गया। ये तो कहा था किसने, चैम्बरलेन और मोल्टन ने। अब यहाँ पर कहना है जिन्स और जेम्फ्रे कहना है बहुत बड़ा तारा। क्या हुआ भाई, यहाँ कह रहा है एक तारे की आकर्षक शक्ति थी, बहुत बड़ा तारा था, और जो सूर्य जो था उस समय कैसा था भाई, गैसीय अवस्था में था, ये यहाँ पर बताया गया। मगर उन्होंने क्या बताया था भाई, उन्होंने बताया था ठोस अवस्था में था। ये कह रहा है सूर्य उस समय कैसा था, गैस के एक विशालतम पिंड था। कह रहा है इस तारे को आकर्षण शक्ति से के कारण सूर्य में ज्वार उठा। एक जो तारा था वो समीप आ रहा था, किसके समीप से गुजर रहा था, सूर्य के, और सूर्य उस समय क्या था, एक विशाल गैस का पिंड था, उसके पास से गुजरा और उसमें क्या उत्पन्न हुआ, ज्वार उठा, है ना, ज्वार उसमें उठा। तो कह रहा है तारा जैसे जैसे अपनी गति चाल के अनुसार सूर्य के पास आता गया, सूर्य में वैसे वैसे ज्वार भी अधिक उठने लगे। तो कह रहा है तार, तारे के बहुत निकट आने पर सूर्य में उभार हुआ। सूर्य में क्या हुआ, एक उभार हुआ, ज्वारीय भाग। क्या हुआ, आप देखो आगे देखते हैं, ज्वारीय भाग से थोड़ा कट गया यहाँ पर, कोई बात नहीं है, से ज्वारीय पदार्थ भी उस ओर अग्रसर होता गया। कहाँ पर, जिस ओर ये तारा था, जिस ओर ये तारा था उस ओर एक ज्वार उठा और उससे क्या हो गया, यहाँ पर देखिएगा, ये देखो ज्वार उठा है यहाँ पर देखिएगा, और इससे होते हुए ये क्या हो गया, ज्वार ये अलग हो गया, ज्वार उठा और ये अलग हो गया, अग्रसर होता गया। तारे तारे के सूर्य से काफी दूर जाने पर उसकी आकर्षक शक्ति कम होती गई। अब ये जहां तारा इधर की ओर जा रहा है ना, तारा दूर चला जाएगा, तारा जब दूर चला जाएगा सूर्य से तो उसकी आकर्षण जो शक्ति हो जाएगी वो कम होती गई, जिससे सूर्य से निकला हुआ पदार्थ ना तो तारे में फिर जा सका और ना ही आकर्षण सिद्धांत के अनुसार सूर्य में ही वापस आकर मिल सका, बल्कि वह सूर्य के चारों ओर चक्कर काटने लगा। फिर कह रहा है एक तरफ सूर्य और दूसरी तरफ तारे के आकर्षण के कारण पदार्थ की आकृति सिरे सिरों पर पतली तथा बीच में मोटी सिगार के रूप में हो गई। आपको देख रहे हैं ये क्या है, सिगार के ही रूप में तो है, बिल्कुल सिगार के रूप में हो गई। धीरे धीरे ठंडी होकर यह आकृति गोलाकार रूप में परिवर्तित हो गई। इस गोल आकृति ने विभिन्न खंडों का रूप धारण कर लिया तथा बाद में यह खंड घनीभूत होकर ग्रहों के रूप में जाने जाने लगे। फिर कह रहा है ठीक उसी प्रकार सूर्य के आकर्षण ज्वारीय पदार्थ से बनने वाले घनीभूत आंशिक भाग इतने छोटे हो गए कि केंद्रीय आकर्षण की आकर्षण की शक्ति के कारण अपने को एक अपने को एक रूप ना कर सके। ठीक है, ये इकट्ठे ना हो सके। जो कण थे इसके अंदर, जो देखो इसके अंदर जो कण हैं ये देखिएगा, घनीभूत होकर इकट्ठे ना हो सके, ये अलग अलग बन गए, गोल हो गए वहीं पर। ठीक है, इस स्थिति में ग्रहों से उपग्रह बने तथा बंद हो गया। ठीक है, सॉरी, इसी स्थिति में ग्रहों से उपग्रह बनना बंद हो गया। जब तारा बहुत दूर चला गया, ज्वारीय खत्म हो गया, जो अलग भाग था वह क्या हुआ, छोटे छोटे भागों था, भागों में था, गैसीय रूप में था, घनीभूत होकर फिर क्या बन गया भाई, ग्रह, उपग्रह, तारे, पुच्छल तारों का निर्माण हुआ, यहाँ पर यह कहा गया। आगे देखते हैं, जिसकी ज्वारीय परिकल्पना अन्य परिकल्पनाओं की अपेक्षा अधिक मान्य रही, इसके अनेक कारण थे। यदि सौरमंडल के ग्रहों को एक रेखा में व्यवस्थित किया जाए तो उनके द्वारा बनने वाले बनने वाली आकृति मध्य में मोटी तथा किनारों पर संकरी होगी, ये बात सही है। तथा यह सिगारनुमा आकृति की पुष्टि करती है, पुष्टि करती है। जिन ग्रहों के अनेक उपग्रह हैं वे की वे भी इसी प्रकार व्यवस्थित हैं, वे भी इसी प्रकार व्यवस्थित हैं। फिर कह रहा है यहाँ पर वो भी बने होंगे, ठीक है। फिर देखा है यम ग्रह की खोज के बाद में हुई थी, यह जो यहाँ पर खोजा गया है ये यम ग्रह के बाद में खोजी गई है ये, ठीक है, ज्वारी परिकल्पना। कह रहा है किंतु इसके छोटे छोटे आकार में परिकल्पना को और पुष्टि किया गया। फिर कह रहा है तुम्हारा सभी ग्रहों की अपनी कक्षा में सूर्य की ओर झुकाव, सूर्य की ओर आकर्षक शक्ति के प्रभाव को दर्शाया गया है। ये सारी की सारी बातें यहाँ पर कही गई, ठीक है। तो अब यहाँ पर भाई जब उनकी आलोचनाएं की गई हैं तो हमारे देश में तो पता है भाई, है ना, ब्रह्मांड में भाई कोई भी अच्छा काम करता है तो आलोचना तो देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर भी उनकी कुछ कमियां बताई गई, आलोचनाएं की गई। अनेक विशा अनेक विशेषताओं के उपरांत भी इस परिकल्पना में काफ़ी कमियां भी निकाली गई, यहाँ पर बता रखा है। तो फर्स्ट कमी की बात करते हैं, अंतरिक्ष में तारों की आपसी दूरियाँ इतनी अधिक हैं। अंतरिक्ष में तारों की जो आपसी दूरियाँ हैं वो बहुत अधिक हैं, तो फिर एक दूसरे के पास आ ही नहीं सकते, एक दूसरे के पास यह आ ही नहीं सकते, ये कमी बताई गई। सेकंड की बात करते हैं, पारिस्की ने गण पारिस्की ने गणितीय आकलन के आधार पर निष्कर्ष निकाला कि सूर्य एवं ग्रहों के मध्य की इतनी अधिक दूरियों का औचित्य नहीं है। अगर इस प्रकार से है तो ये बताइएगा इतनी दूर दूर सूर्य से ग्रह क्यों हैं। अगले देखते हैं, देखा कुछ वैज्ञानिकों के अनुसार सूर्य से अलग हुए उष्ण गैसीय भाग का शीतल होकर ग्रह बनना संभव नहीं था, बल्कि इतना गर्म पदार्थ तो अंतरिक्ष में मिल जाना चाहिए था। वो कह रहा है भी अगर सूर्य से ये अलग हुए हैं और गैसीय अवस्था में थे तो शीतल होकर ग्रह बनना संभव नहीं था, ये बात यहाँ पर बताई गई। बात करते हैं रसेल का कहना है कि यदि इस परिकल्पना में सौर मंडल की उत्पत्ति हुई है तो इसका आकाश में फैलाव इतना नहीं होना चाहिए था। तो कह रहे हैं अगर इससे ही उत्पत्ति हुई है, तारे के तारा पास में आया, सूर्य में ज्वार ये उठा और ग्रहों के निर्माण हो गया, अगर ये होता तो तारे बहुत बहुत दूर क्यों फैले हुए हैं, पूरे ब्रह्मांड में इनका विकास नहीं होना चाहिए था, फैलाव नहीं होना चाहिए था। बात करते हैं आगे रखा है फाइव माह फाइव दे रखा है सूर्य के ज्वार उत्पन्न करने वाला तारा कहा जाता है। सूर्य में ज्वार उत्पन्न करने वाला तारा कहाँ चला गया, सॉरी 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 सॉरी, यहाँ पर देखा है देखो सूर्य में ज्वार उत्पन्न करने वाला तारा कहाँ चला गया, परिभ्रमण करते हुए पुनः सूर्य के निकट क्यों नहीं आया। एक बात बताइएगा, जो ब्रह्मांड है वो क्या है, पृथ्वी क्या है, अपने अक्ष पर घूम रही है ना, सूर्य के चक्कर लगा रही है, दूरी तो वही होती है और घूमती रहती है, ठीक है। तो इसी प्रकार से अगर ज्वारीय, अगर तारे से ज्वार उठा और वह तारा फिर कहाँ गायब हो गया, उसे फिर परिक्रमा करना चाहिए था, उसे क्या फिर परिक्रमा करना चाहिए था और फिर आना चाहिए था, फिर ज्वार सूर्य में उत्पन्न होना चाहिए था और फिर ग्रहों का निर्माण होना चाहिए था। यहाँ पर यह बताया गया है, ठीक है। बात करते हैं छठे में, देखा है ग्रहों के कोणीय संवेग का अधिक होना भी एक परिकल्पना द्वारा पुष्ट नहीं हुआ है। अगर जो कोणीय संवेग है उसका अधिक होना भी परिकल्पना द्वारा स्पष्ट नहीं हुआ है, तो ये भी एक कमी हो जाती है। सूर्य का जो जो अपना होता है क्या, कोणीय संवेग कम होता है, ग्रहों का ज़्यादा होता है, ये कहाँ से आपने नहीं बताया इसमें, ये भी एक कह सकते हैं आलोचना यहाँ पर पाई गई। तो सारी सारी आलोचनाएं बनाकर आप लिख सकते हो जो जो इसमें कमियां हो जाती हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने देख ली, ठीक है, ज्वारीय परिक्रमा देख ली जीन्स ऑफ जेम्फ्रे की। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर जो सेकंड होता है वो समाप्त हो जाता है और बहुत ही अच्छे प्रकार से सारी की सारी हमने परिकल्पनाएं देखी हैं। इसमें मेरा मानना है कि सारी की सारी आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो क्या देखा हमने, लॉपलॉस की परियोजना सबसे पहले देखी। इसमें क्या हुआ, एक गैसीय क्या थी, उष्ण गैसीय निहारिका थी, उससे क्या हुआ, ग्रहों का निर्माण हुआ ठंडा होकर, ठीक, ग्रह उपग्रह बने। और हमने कौन सी देखी, जेम्स और इनकी देखी ग्रहाणु परिकल्पना देखी। इसमें क्या हुआ, चैम्बरलिन की और मोल्ट मोल्टन की, ठीक है, सॉरी क्या थी, हाँ ग्रहाणु परिकल्पना ही देखी थी हमने, इनकी देखी थी। तो इसमें क्या हुआ था, एक बहुत बड़ा तारा था, ग्रह सूर्य के समीप से गुजरा, उसमें घर्षण हुआ और ग्रहों का निर्माण हुआ। और फिर हमने देखी थी किसकी, ये देखी थी ज्वारीय परिकल्पना जेम्स जीन्स और जेम्परे की। तो इसमें क्या हुआ भाई, इसमें तारा कैसा था, गैसीय अवस्था में आया, जो सूर्य था वो गैसीय अवस्था में था और एक तारा समीप से गुजरा, ज्वारी उत्पन्न हुआ और ग्रह उपग्रहों का निर्माण हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने तीनों की तीनों परिकल्पनाएं देख ली, बहुत इस प्रकार से देख ली, आपको समझ में आ समझ में भी आ गई, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। और ये क्वेश्चन 2022 में बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, 2022 में भी आपको देखने को मिलेंगे और 2023 में तो भाई आपको बिल्कुल धुआं धुआं उठा देना है, ठीक है। तो लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। जय हिंद, जय भारत।